नमस्कार बहुत स्वागत आप सभी का आप देख रहे हैं न्यूज 18 राजस्थान की खास पेशकश बाबा सामने आया जूट का पुलिंदा लाया आप सब के साथ मैं हूँ प्रियंकार आया हाथरस हाथसे के चार दिन बीच चुके हैं 121 मौत और चार दिन बीच जाने के बा पाखंडी बाबा खुद तो सामने नहीं आया लेकिन उसका बयान जरूर सामने आया है दो मिनट के बयान में हर शब्द फरेप और जूट से भरा हुआ है यानि बाबा ने अपने बयान में जो कहा और उसने जो किया दोनों आपस में मिल नहीं खाते इसी से समझा जा सकता ह कि सुवायम भू बाबा कितना बड़ा फरे भी है देखिए रिपोर्ट बाबा तो सामने आया लेकिन बयान पर जूट का साया बाबा की कथनी करनी में फर्क क्यों वो मुर्दे में जान भूकने का दावा करता है लेकिन लाशों का अमबार लगा कर वो भाग जाता है मौर्थ, मातम और दर्द के चार दिन बीच जाने के बाबा सामने आया तो सब के लिए जूट का पुलिंदा लेकर आया ऐसा जूट जिसमें उसकी कथनी करनी में फर्क साफ दिखाई दे रहा है पहले पाखंडी बाबा का वयान सुनिये फिर उसके जूट को बेनकाब करते है पाखंडी बाबा कहता है कि मैं दो जुलाई की घटना के बाद बहुत व्यत्यत हूँ लेकिन अगर वो सच कह रहा है तो दर्द बाटने के बजाए बाबा परार क्यूं है हम दो जुलाई की घटना के बाद बहुत ही व्यत्यत है पाबा कहता है कि प्रभू हमें इस दुख की घटी से लडने की शक्ती दे वो खुद को भी कभी भगवान कहता था लेकिन अब सवाल उठता है कि घट्याली आसु बहाने के बजाए हाथ से को रोपने की कोशिश क्यूं नहीं की प्रभू हमी बशंगत को इस दुख की घटी में घटी से उबरने की शक्ती दें बाबा का सबसे बड़ा जूट तो तब पकड़ा गया जब उसने कहा सभी शासन और प्रशासन पर भरोसा बनाय रखे लेकिन सवाल ये है कि वो खुद पुलिस से अब तक क्यूं भाग रहा है बाबा के बयानों और उसके इरादों का फर्क हमें तो साफ साफ दिखाई दे रहा है बयान से साफ है कि उसके अंदर का चोर पुलिस के सामने आने से रोक रहा है हलाकि स्वेंभू बाबा के वकील एपी सिंग का दावा कुछ औरी है बाबा के बयानों में शुरू से आखरी तक छूट ही जूट भरा नजर आता है करीब दो मिनट के बयान में बाबा का हर शब्द छूट में डूबा हुआ था ऐसा जूट जिसे पचा पाना आसान नहीं बाबा ने अपने बयान में कहा कि हमें विश्वास है कि उपद्रवी बक्षे नहीं जाएंगे लेकिन सवाल ये है कि सबसे बड़ा विलन जंता उसे ही मान रही है फिर चार दिन से पुलिस के सामने क्यों नहीं आया बाबा बाबा ने अपने बयान में पिड़ितों के साथ जीवन भर खड़े रहने का आग्रह किया है लेकिन सचा ये है कि पाखंडी बाबा पिड़ितों से मिला तक नहीं फिर भला वो जीवन भर साथ खड़ा रहने का दावा कैसे कर सकता है दिवंगत आत्माओं के परिजनों एवं इलाजरत घायलों के साथ जीवन परियंत तन्मन धन से खड़े रहने का आग्रह किया है जिसको शवीने माना भी है बाबा की कहानी में गजब का जोल है वो बाबा जो पद्रव्यों को ही बख्षे जाने का दावा कर रहा है हाथ से के बाद कुछ इस तरह भाग रहा था अलाकि बाबा के वकील एपिस सिंग दावा कर रहे है कि बाबा कहीं छिपे नहीं है लेकिन सच तो ये है कि बाबा सामने भी तो नहीं आ रहा बाबा का इतने दिन बाद आना सामने यह थाहा हंजम नहीं हुआ कीले की तरह उसमें रहा अगरे लाज कर नहीं मैं अन्टीसपेटरी बेल नहीं किया सरंडर नहीं अलगाया बाबा पर्दे के पीचे से एपी सिंग के सरिये खेल रहा है जबकि उसके मोहरे एक एक कर सामने आने लगे है पुलिस की फाइलों में जिसे मौतों का जिम्मेदार बताया क्या जिस पर एक लाफ का इनाम घोशित था अब वो मदुकर पुलिस की गिरफ्त में आ चुका है UPSTF ने उसे अरेस्ट किया तो मीट जाग उठी कि अब कई राज खुलने वाले है मुख्यायोजेग मदुकर की गिरफ्तारी के बाद पुलिस उससे पूस्ताश में जुटी हुई है यानि बाबा का राइट हैंड अब हर राज उगलेगा 121 मौतों की कहानी कैसे लिखी गई इसके भी जवाब मदुकर को देने होंगे कहां से भीड आई क्यों पुलिस को रोका गया और भगदल के बाद बाबा कहां फरार होकर निकला इन सब के जवाब मदुकर से मिलने की उमीद है बाबा अपनी किसी आलिशान आश्रम में छिपा है कानपुर, लखिमपुर, नॉड़ा, संभल या और कही अब तक के रिपोर्ट दावा करती है कि वो मैंपुरी के आश्रम में ही छिपा है क्योंकि उसका बयान भी मैंपुरी के ही किसी ठिकाने से सामने आया है बहरहाल SIT की शुरुवाती जाच रिपोर्ट सामने आ चुकी है लेकिन बाबा अब तक जाच के ताइरे से दूर है ब्यूरो रिपोर्ट म्यूसिटी तो बाबा साकार हरी का हर चेहरा आप सब के सामने आ रहा है उसकी लविश लाई फालिशान आश्रम और आश्रम के स्पेशल इंतिजाम एक ऐसा ही खुलासा उसे अलवर आश्रम को लेकर हुआ आश्रम के असपास रहने वालों का दावा है कि वहां किसी भी स्थानी आदमी को घुसने तक नहीं दिया जाता था बाबा के इस एकांत वास में सिर्फ लड़कियों और औरतों को ही इजाज़त थी ऐसा दावा है अलवर के लोगों का देखिए रिपोर्ट स्वयम्भू बाबा का अलवेला आश्रम यानि उसके रहसे लोग का एक मैया चप्टर जिसके खुलते ही बाबा का असली चहरा दुनिया के सामने आगया वो आश्रम जहां सर्फ लड़कियों को थी जाने की इजाज़त मैनपुरी सिलक भाग 303 किलोमीटर दूर राजिस्थान का अलवर जिला अलवर जिले सहचपुरा में भी बाबा का डेड़ बिखें के करीब जमीन पर बना एक आलिशान आश्रम है जो हमेशा से इस्थानिया लोगों के लिए मिस्ट्री बना रहा लेकिन इस आश्रम के सबसे हरान करने वाला सचका केनेक्शन लड़कियों से है यानि इस आश्रम में किसी भी लोकल आदमी को एंट्री नहीं मिलती थी बलकि आश्रम में स्पेशल पास वाली महिला वक्तों को ही जाने की इजाज़त थी इस आश्रम में जब सत्संग होता था तभी आम श्रधालों को अंदर जाने की इजाज़त मिलती थी सहचपुरा गाउं के लोग बताते हैं कि बाबा के इस आश्रम में गाउं के लोगों को आने जाने से रोग दिया जाता था सिर्फ बाहर से ही आने वाली महिला श्रधालों और लड़कियों को आश्रम में आने की अनुमती थी महिला सेवातारों के अंदर जाने के बाद आश्रम में क्या होता था ये कोई नहीं जानता यानि बाबा के मायावी लोग में लड़की और महिलाओं को लेकर हमेशा से एक मिस्ट्री बनी रहे इस थानिय लोग आफ दे कैमरा इन आश्रम को आयाशी का अट्टा करार दे रहे हैं बाबा की नियत पर सवाल इसलिए भी उठाय जाते हैं क्योंकि उसके प्राइवेट महिला आर्मी भी जनरल गद्दाफी की तरह ही थी मीडिया रिपोर्ट्स में सूरजपाल जाटव के पूर्ण सेवादार रहे रंजीज सिंग के दावे से कई संजिनी खेज सच उजागर हुए हैं रंजीज सिंग ने अपने इंटर्व्यू में दावा किया है कि सूरजपाल जाटव के आश्रम में 16 से 17 साल की कई लड़किया रहती हैं जिन्हें ये अपनी शिश्या बताता है सूरजपाल इन लड़कियों से गलत काम भी करवाता है यानि टोटल पर जीवाडा स्वयंभू बाबा ने सारा समराज वरेव की बुल्याद पर तान रखा है लेकिन पाखंड पर खड़े उसके इस समराज की नीव अभिल चुकी है पाखंडी बाबा का चेहरा बेनगाब हो चुका है बोले बाबा के आश्रम में सिर्फ एक जगा नहीं है बलकि यूपी के कई जिलों में बाबा के आश्रम है कई बिगों में फैले आश्रमों की कीमत करोडों में बताई जा रही है देखे रिपोर्ट हाथरस भगदर केस की बाद बाबा नारायन साकार हरी उर्फ खुले बाबा की अगूद दौलत का लगातार फुलासा हो रहा है देश में कई आश्रम का भी पता चला जिसका मालिक बाबा नारायन हरी है इन अलिशान आश्रमों की संपत्ती करोणों रुपए से भी जादा की बताई जा रही है जिन जमीनों पर बाबा नारायन साकार हरी के आश्रम हैं वो जादातर दान की जमीनों पर बने बाबा को मानने वालों ने उसके मानव सेवा आश्रम ट्रस्ट को ये जमीने दान में दी थी पिछले साल जैसे ही जमीनों की रेजिस्ट्री बाबा सूरजपाल के ट्रस्ट के नाम पर हुई तुरंट ट्रस्ट का नाम बदल दिया गया ताकि करोणों रुपे की इन संपत्यों पर फविश में उनके ट्रस्ट का कब्जा आफो सके इस समय बाबा सूरजपाल के पास कई जिलों में भव्व आश्रम है सूरजपाल के शीश महल मैंपूरी आश्रम मैंपूरी के बिच्ववा गाउं में बाबा नारायंट साकार हरी और भोले बाबा का आश्रम 21 भीघा में पहला है उची बाुड़ी दे कर आश्रम दो भागों में बाटा गया है करीब पाँच भीघा में बाबा की आलिशान कोटी बनी है कोठी की चट पर नारायंट साकार हरी और फुप भोले बाबा की तस्वीर लगी है बाबा की कोठी में जाने वाले रास्ते पर रंगोली और किनारे लगी रेलिंग को आर्टी फीशल पूलों से सजाया गया है सूरज पाल के शीश महल कासगंज आश्चरम कासगंज के बाहदुर नगर में बाबा का आश्चरम किसी महल से कम नहीं 18 भीगे में पहले इस आश्चरम में सुक्स विधाओं के शानदार इंतजाम है लेकिन हैरान करने वाली बात तो ये है कि बाबा के किसी भी आश्चरम में एक भी CCTV कैमरा नहीं है इसके अलावा सिवादार किसी को भी बाबा का ना तो वीडियो बनाने देते थे और ना ही पोटो कीजने देते थे नौडा आश्चरम बाबा नाराएंड साकार हरी का नौडा में भी आश्चरम है नौडा के डूप शेत्र में सेक्टर 87 इलावांस गाउं में बाबा का आलिशान आश्चरम इसमें आश्चरम के दर्वाजों पर लोहे के बड़े बड़े गेट लगे हुए हैं जानकारी के मताबिक काफी वक्त से बाबा यहां नहीं आए आगरा आश्चरम आगरा में भी भूले बाबा का आश्चरम भूले बाबा के आश्चरम के बाहर एक नल लगा हुआ है जिसके बारे में कहा जाता है कि यहां से पानी के जरिये लोगों का इलाज किया जाता था शुरुआत में आगरा से ही दो कमरों में भोले बाबा ने अपना सिलसला शुरू किया था भोले बाबा के भक्तों में कई वी आई पी भी शामिल हैं जो भोले बाबा के प्रवचन में आया करते थे कानपूर आश्रम नाराइन साकार विश्वहरी उर्फ भोले बाबा बने सूरच पाल का कानपूर के विद्नु गर्सुई गाउं में भी सामराज्य पहला हुआ है यहां करीब 6 एकर जमीन पर आश्रम बना हुआ है दौसा आश्रम राजस्थान के दौसा में भी भोले बाबा का आश्रम है राजस्थान में ही अलवर जिले के एक आश्रम में बाबा साल 2020 से साल 2021 तक रुूखे थे इस आश्रम में तमाम सुख सुविधाय मौजूद है बाबा के सेवादा रहते हैं और सतसंग भी होता है अलवर में खिडली के सहाचपुरा गाउं में नारायन साकार हरी का आश्रम है ग्रामीनों का आरूप है कि आश्रम में सहाचपुरा के लोगों को अंदर जाने नहीं दिया जाता बाहर से आने वाले लोगों को बाबा की आश्रम आने की खुली छूट है लेकिन इस्थानिय लोगों को नहीं, कोरोना काल में साल 2020 में करीब 10 महीने लगातार इसी आश्रम में रहे थे बाबा नारायन साकार हरी लोकेजी ये बताईए, जिसे एक साल करीब हाप रहे हैं, क्या पर हमें गुजा रहा है, और रहा है, जो ये लोग अंदर आते हैं, ग्रामी लोगों को नहीं आड़े हैं बोले बाबा महंगी गाड़ियों का भी शौकीन है, उसके पास 25 से 30 लगजरी गाड़ियां भी हैं ऐसा दावा किया गया कि बोले बाबा किसी से दान नहीं लेता था, लेकिन मैंनपूरी के आश्रम में ऐसे 200 दान दाताओं की सूची है, जिनके नाम पर 10 हजार से लेकर पाखंडी बाबा मुर्दे में जान फूकने का भी दावा करता है, वो कहता है कि प्रलाइला सकता है, वो कहता है कि वो भगवान है, वो कहता है उसके चरनों की धूल से हर मर्ज ठीक हो जाती है लेकिन आज से 24 साल पहले जब उसने मुर्दे को जिन्दा करने का दावा किया, तब क्या हुआ था? आखिर क्यों? 24 साल पहले सुवयाम भू बाबा को जेल की हवा खानी पड़ी थी? पूरी कहानी समझते हैं मुर्दे में जान फूकने का दावा मौत का तमाशा बाबा की जैजैकार पाखंडी पर पहली एफ आईयार की कहानी 24 साल पुरानी बाथ है जगा थी आगरा का केदार नगर यहां के शमशान घाट में सफेज चादर से लिप्टी एक लड़की की लाश रखी थी चादर पल लाल कप्डा रखा था आस पास लोग हाँ जोड कर खड़े थे लड़की को कैंसर था और उसकी मौत दो दिन पहले हो चीकी थी एक बाबा ने दावा किया कि वो लड़की को जिन्दा कर देगा सैक्डो लोगों की भीड ये चमतकार देखने आई थी लड़की तो जिन्दा नहीं हुई उल्टा बाबा को पुल से पकड़ दिया केस दर्ज हुआ और उसे जेल जाना पड़ा अब जरा इस सबूत को देखिए देखिए बाबा के पाखन की कहानी बया करता 24 साल पुराना पुलिस रिकॉर्ड ये केस चमतकार और अंधविश्वास फैलाने के लिए दर्ज किया गया लेकिन कहानी कहा से शुरू ही वो बताते हैं आपको इसी आगरा शहर की बात है हमारे यहाँ पर एक जगा है कैदान नगर और कैदान नगर के पास ही एक शमचान घाट बना है और उस शमचान घाट के पास है मल का चबूतरा 24 साल पहले इस शबूतरे पर 17 साल की लड़की की एक लाश रखी थी सूरजपाल बाबा ने दावा किया था वो इस लड़की को जिन्दा कर देगा जैसे ही यह बात आजपास के लोगों को पता चली तो देखते ही देखते भारी भीड़े कठा हो गई लोग इसी उमीद में शमशान घाट पहुच गए कि सूरजपाल बाबा कोई चमतकार दिखाएंगे मरी हुई लड़की जिन्दा हो जाएगी सूरजपाल के सेवादारों ने कहा था कि सुबा 11 बजे लड़की जिन्दा हो जाएगी टाइम निकल गया लेकिन लड़की जिन्दा नहीं गया शमशान पर चमतकार नहोता देख उस दिर धीर बेकाबू हो गए लिहाजा शागन स्धानी के पुलिस मौके पर पहुची सूरजपाल बाबा और उसके साथियों को गिरफतार कर लिया गया शमशान घाड में मौजूद महिलाएं पाखंडी बाबा की गिरफतारी से भड़क गई लेकिन पुलिस से अपना इरादा न बदला पर उजंदा नहीं हुई थी उसको ऑस्पिटल बेहाया था हमना उसका पोस्मार्टम कराया था सब कराया था बाबा को जेल की राद गया था हाँ बाबा को जेल बेहा था उनके समर्टकों को गई जाता पुलिस ने अपने रिकॉर्ड में दावा किया था कि इन आरोपियों ने चमतकारी शक्ती से एक यूफती को जिंदा करने का शर्यंतर रचा था इसी मामले को लेकर ये F.I.R. दर्च की गई थी बाबा के साथ ही छे लोग इसमें नामज़त किये गए कहते हैं कि सूरजपाल बाबा की कोई औलाद नहीं थी उसने एक बच्ची को गोद लिया था लेकिन बच्ची को कैंसर था इसी बच्ची की मौत के बाद भक्त लाश लेकर बैट गये दावा था कि बाबा लाश को जिंदा कर देगा लाश तो जिंदा ना हुई पर बाबा पर पहली FYR जरूर हुई थी तभी से यानी 24 साल से बाबा का पाखण जारी है इस बार तो 121 मौत के बाद भी वो चमतकार दिखाने नहीं आया पता नहीं भोली भाली जनता को इन पाखंडी बाबाओं का सच कब समझाएगा प्यूरो रिपोर्ट न्यूज इन भी अलग-अलग राज्यों में करीब 25 आश्रम और अकूच संपती संभालने वाले ट्रस्ट जो लगजरी गाडियों का काफिला लेकर चलता है जिसके काफिले में 25 से 30 गाडियां हर वक्त होती थी वो बाबा जो दान ना लेने का दावा करता है फिर भी करोडों का सामराज के पास पैसा चलिए पूरी कहानी को इस रिपोर्ट के जरीए समझाते हैं कि अ कि बाबा की सो करून की सामराज का सच क्या है नहीं लेता था दान रस्ट ही सोने की खदान सौ करूर से जादा के आश्रम और जमीर लगजरी कारों का काफिला आलिशान आश्रम और अस्ति सेवादा ये शान और शौकत भोले बाबा की उस बाबा की जो दावा करता है एक पैसा भी दान नहीं लिता सवाल यहीं से उठता है कि जब दान नहीं लिता तो करूर का सामराज कैसे आज हम आपको बाबा की सोने की खान में लेकर चले परताल करेंगे उस पहलो की जिसके लिए इस तरह के पाखंडी धर्म का सहारा लेकर अपना धंधा चलाती है हम अपनी परताल में बाबा के काले सामराज के सच को समझाने की कोशिश करेंगे दरजन और आश्रम की कहानी बताएंगे हर आश्रम के नाम पर बने ट्रस की कहानी बताएंगे बाबा के सोने की खादान में दान करने वाले दानवीरों की लिस्ट बताएंगे लेकिन इन सब के बीच जो दिखाई दे रहा है उसकी बात नहीं लेकिन काले को सफेद करने वाले राज से भी परदा उठाएंगे हमने जब बाबा की काले सामराज के परदाल शुरू की तो सबसे पहली कड़ी यानि इनकम का सोर्स उसके आश्रम नजर आए यूपी सहिट कई राज्यों में बाबा के कुल पचीस आश्रम है हर आश्रम का एक ट्रस्ट होता है हर ट्रस्ट में अलग-अलग दान आते हैं ट्रस्ट में अधिकतर सरकारी अधिकारी और कर्मचारी है यूज 18 के कैमरे पर कई गवाहों ने बाबा के डर से बोलने से इंकार किया लेकिन आफ दा कैमरा उन्होंने दावा जरूर किया कि सरकारी नौकरी पर बैठे ये लोग अपनी काली कमाई ट्रस्ट में खपाने का काम करते हैं हम इस दावे की पुष्टी तो नहीं करते हैं लेकिन सवाल जरूर उठाते हैं आकिर 20 हजार से 25 हजार की नौकरी करने वाली लोग ये लाखों में दान कहां से लाते हैं बाबा के खेल के दो पहलू एक आश्रम और ट्रस्ट दूसरा सत्संग आश्रम में कोई भी दान कर सकता है जबकि सत्संग में सिर्फ हम कमेटी के जरिये खर्च का पैसा जुटाए जाता है यही से हम कमेटी का खेल शुरू हो जाता है माल लो आपको कोई सत्संग कराना है तो इसके लिए बाबा सीधे संदेश हम कमेटी के पास बेचता है फिर हम कमेटी सत्संग में होने वाले खर्च से लेकर इंतिजाम तक का जिम्मा समालती है अब जरा हम कमेटी के रोल को समझ आसे सि नब्बे लोग होते हैं हम कमेटी के पास दो काम होते हैं PETER कि थे अधीकतर सरकारी अधिकारी और कर्मिचारी होते हैं कमैटी के यही लोग सतसंग का पैसा लगाते, पैसे समाज की कायुबारी और बड़े लोग देते लेकिन यहां भी एक बड़ा खेल होता है, हम कमैटी के जरीए जो पैसा सतसंग के नाम पर खर्च किया जाता है, क्या वो एक नमबर का होता है? ये भी एक बड़ा सवाल है